हेलो गाइज, वेलकम टू जे के एक्जाइम कराकर तो जैसे कि आपको बता है कि हमने अपना जो है ओनलाइन बैच भी स्टार्ट कर दिया हुआ ठीक है और ओफलाइन बैच भी हमारा स्टार्ट हो गया श्री इंस्टिटूट करन अगर में जो है अपना बैच भी स्टार्ट कर दिया है, आप अपने आपको रिजिस्टर करवा सकते हो हमारे जो ओफिशन नंबर है उस पर कॉल करके अगर आप ओनलाइन रिजिस्टर करवाना चाहते हो तो भी आप कॉल कीजिए और ओफलाइन के लिए भी आप जो है तोपिक है दिस सोचल and कल्टल अपराइज़िट ठीक है सो गाइस देखें जो हमारा आज का तोपिक है दिस सोचल and क्ल्टल अपराइजिंग इन इन इंडेन अगर देखते अदर आम नहीं इन रिजिल आटक्हों नुक्ताशंच को डेखते हमारी Indian society जो है as for as अगर हम उस time अगर देखते अनिशन्ट वोल्ड से हम लोग देखें तो काफी जो है यहाँ पर society में भी बहुत सारे issues थे और culturally भी यहाँ पर बहुत सारे issues थे ठीक है उस time यह issue जो है वो issue नहीं माने जाते थे लेकिन आज के time पर वो एक बहुत बड़े issue का कारण भी बन सकते हैं जैसे आज हम untouchability की बात नहीं करते हैं आज हम सत्ती प्रथा की बात नहीं करते हैं and so many evil things जो हमने अपनी society से eradicate कर दी है ठीक है so कुछ लोग ऐसे भी थे हमारी इंडियन society में जिन्होंने के इन चीजों के बारे में सबसे पहले बात करी तो आज की जो हमारी class है especially उसी के बारे में है कि हम लोग पढ़ेंगे कि कौन-कौन से ऐसे moments हमारे इंडियन society में हमारे thinkers के दुआरा जो है वो चलाई गई थी सिर्फ हमारे लोगों की mentality और उनकी सोच को बदलने के लिए ठीक है उसी के बारे में हम आज पढ़ेंगे so start करते हैं आपका पहला जो topic है that is जो पहला concept में आपको बताने जा रहा हूँ that is ब्रमो समाज so ब्रमो समाज की अगर मैं बात करूँ तो इससे पहले में आपको एक चीज ये बता दू कि Indian society के अगर मैं बात करूँ न तो बहुत ही complex society हो चुकी थी हमारी ठीक है हमें real way में हमको पता ही नहीं था कि हम लोग है क्या ठीक है क्योंकि अगर आप जब innocent world को देखते हैं अगर जब हम पढ़ते हैं तो innocent history में जब हम लोग वेदिक period को पढ़ते हैं तो वेदिक period को दो हिस्व में divide किया गया है earlier and later तो उसमें हम देखते हैं कि एक period में आप women's को जो है rights दे रहे हो they can participate in the assembly है ना और कोई caste जो है वो fixed नहीं है ठीक है आपकी जो caste है आपके work के base पर जो है वो based है लेकिन जब हम earlier period में आते हैं ठीक है जब हम later वेदिक period में आते हैं हम देखते हैं कि वहाँ पर सारा scenario जो है वो change हो गया आपने women's को हमने women's को society से बाहर कर दिया है हमने उनको assembly में आने से बना कर दिया हमने उनके उन पर ऐसा कर दिया कि आप लोग जो है आपका काम जो है वो homely मतलब घर पे आप काम करो गया आप बाहर नहीं आ सकते हो है ना so many restrictions जो है हमने women's पर लगा दी हमने जो caste था हमारी जो work के से जो हमारे thinkers है उन्होंने इनके बारे में क्या बोला उन्होंने कैसे अपनी तरफ से कोशिश की आप लोगों को ये चीज़ समझाने की या उस टाइम के जो लोग थे उनको समझाने की कि हमारा जो real essence है वो क्या था हम लोग किस तरीके से जो है वो भटक गए हैं एक अलग रास्ते पर जो है वो चल गए हैं इसी के बारे में उन्होंने समझाने के लिए हमारे यहां पर कुछ moments जो है वो चलाए गए थी हमारे thinkers के द्वारा तो सबसे पहले अगर मैं बात करूँ ब्रह्मो समाज जो है इंडिया में इसको फांड किया गया था राजा रामोन रोय के द्वारा 1822 राजा रामोन रोय जो है उन्होंने जब इंडिन सोसाइटी को स्टेडी किया तो उन्होंने कहा कि यहां पर तो बहुत सारी problems है इट इस full of you know lack of knowledge है यहाँ पे लोगों को कुछ इनको right wrong का decision पता नहीं है गलत God का concept लेके यह लोग चल रहे हैं हर एक चीज का जो concept है उसको गलत जो है वो ठहरा जा तो इन्होंने जो है अपनी तरफ से कोशिश की society को बदनने की तो as far as your paper जो है concern तो वहाँ पर सीधा आपको पूछ भी सकते हैं that who is the founder of brahmo samaj ठीक है तो जो भी important मेरे according मुझे लगता है कि जो SSB में आपसे पूछा जा सकता है उसी के according मेने important points जो हैं यहाँ पर लेके रखे हुएं इनका आप एक screenshot जैसे कि मैंने पहले ही आपको बता दिया कि इसका एक screenshot लीजिए बहुत सारे बच्चों से हमें complaint भी आए कि sir आपका जो वीडियो है वो साफ नहीं आता है ठीक है इसको एक काम किजिए पॉस कीजिए वीडियो को उसके बाद जो इसकी quality है वीडियो के उसको बढ़ाईए ठीक है 720 पर कर दीजिए या 1018 पर कीजिए उसके बाद इस वीडियो को पॉस करने के बाद इसका screenshot लीजिए फिर अपनी वीडियो quality कम कीजिए आप जो है हमारा जो ये topics हैं आपको clearly दिखाई देंगे ठीक है तो बात करते हैं आपके ब्रह्मो समाज की तो इसके founder कोन थे इसके founder थे राजा रामोन रॉय राजा रामोन रॉय जो थे इन्हों ने जो है ब्रह्मो समाज जो है फाउंड किया 1828 ठीक है गाइस डेट याद रखी लीजिए और ठिंकर याद लखी लीजिए समाज के कोन थे किसने बनाया इससे पहले अगर मैं बात करूँ तो इन्होंने एक आहत्मे सभा भी जो है वो फाउंड किया था ठीक है आहत्मे सभा इन्होंने फाउंड किया था ये 1850 नहीं है ठीक है ये 1815 है ठीक है तो शुरू में इन्होंने आहत्मे सभा जो है वो स्टार्ट किया था 1815 में लेटर फिर इन्होंने उसको एक जो मुमेंट है उसको ब्रॉड किया और फिर उसको उनुने नाम दिया ब्रह्मो समाज ठीक है इसमे इनुने कहा कि हम जो है लोगों को बताएंगे के हमारी society में क्या-्क्या चीज़े जो है वो गलत है तो इनुने जैसे बात करी सतीप्रथा की इनुने कहा कि सतीप्रथा जो है वो एक गलत चीज़ें नहीं होनी कास्टिजम के ये लोग खिलाफ थे और विड्डो रिमैरेज के भी ये हक में थे, ये कहते थे कि नहीं हर एक इंसान को उसकी लाइफ जीने का हक है, हम कोन होते हैं जो है, इनको किसी भी इंसान की फ्रीडम या उसकी जो लिबर्टी है उसको कर्टेल करने की दिए, God has made us all equal, हम सब को God ने एक जैसा बनाया है ठीक है, तो इनों ने जो है अनिशन टेक्स्ट को पढ़ना स्टार्ट कर दिया, ठीक है, कहीं ने कहीं इन थिंकर्स के अंदर ये चीज थी कि हम लोग जो सोसाइटी में ऐसा क्या है, क्या हमारा God जो है, वो इतना बहरेम है कि वो एक इंसान को कह रहा है कि तू liberal है, तू हर चीज तू कर सकता है, वही पर एक दूसरा हमारा जो gender है, female जो gender है, उसके साथ वो कह रहा है कि तुम तुमें जी कुर्बानी देनी है, तुमें ये sacrifice करना पड़ेगा, तुमको ये sacrifice करना पड़ेगा, costism के base पर जो है, जो बात हो रही है, अगर आपने movie, PK movie देखी है, तो PK movie में भी यही concept जो है, दिखाया गया है, कि अगर God ने अगर कोई defense create करना होता तो he can, मतलब कुछ ऐसा करता कि हमको पता चल जाता कि that costism जो है, वो जरूरी है, हम सब एक हैं, अगर हम किसी छोटी caste के बंदे को ले ले, एक higher caste के बंदे को ले ले, उनकी similarities को देखे, तो same है, दोनु same है, जो आखनाक कान इसके पास है, same आखनाक उसके पास भी है, तो difference ना God ने create किया, difference is created by we people, हम लोग उने जो है, अपनी society में ये सारी differences create की थी, ठीक है और इनी के खिलाब जो है, हमारे जो social, हम इनको कहेंगे social thinker थे, जो कहते थे कि society जो है, वो change होनी चाहिए इसके बारे में इन्होंने बात की है ठीक है, उसके बात इन्होंने Hindu Vedanta College Kolkata में found किया, जहाँ पर ये लोग जो है, वो education देने लगे लोगों को, अब ये लोग institutions भी खोल रहे हैं, क्योंकि इन लोगों को ये माना था, कि education एक ऐसा weapon है, जिससे हम लोग जो है, entire, किसी भी person या किसी भी society है, वहाँ के लोगों का behavior जो है, वो change कर सकते थे education जो है, इनके लिए एक weapon का काम करेगा, लोगों को बदलने के लिए, तो इन्होंने क्या करना start कर दिया, Vedanta College जो है, उसको found किया Kolkata में, जहां पर ये लोग क्या करने लगे real essence जो है, हम लोगों का उसके बारे में, ये लोग हमें बताने लगे that what is the duty of a man, ठीक है, और इन लोग उन्हें क्या किया, हमारे जो aniscient texts थे, like Vedas, उपनशेट ठीक है, और भी जो हमारे जो हमें aniscient world के बारे में, जो हमारे sources हैं हमारे उन सबको इन्होंने study किया और उन सबको study करने के बाद ही, ये लोग एक conclusion पर पहुंचे, जिस पर उन्होंने बात की, कि हमारी, इन्होंने बात उठाई कि हम पहले क्या थे, लेटर क्या थे, और अब हम लोग कैसे हैं, तो कही न कहीं society को change करने की बात जो है, वो ये लोग कर रहे हैं अच्छा, due to his effort जिस तरीके से ब्रह्मा समाज जो है work कर रहा था, या जो उसके founder राजा रामोन राय जो है, जिस तरीके से काम कर रहे थे, तो western जो thinkers थे, उन्होंने इनको नाम दिया था father of Indian renounce ठीक है, renounce क्या होता है, एक change लाना ठीक है, society के अंदर एक change लाना तो इनको कहा जाता था, father of Indian renounce guys, याद रखिए, ऐसे concept देखे, आपको पूछते भी आपको आपकी जो, जिक SSB की जो sleep assess में important personalities के बारे में भी है तो हो सकता है, इन personalities के बारे में भी आपसे पुछ जाए, mentioned नहीं है कि आपको कौन से personalities पढ़नी है, ठीक है, वो कुछ भी पूछ सकता है, आपको personality के लिए तो ये चीज़े याद रखिए, राजा राम मोन रोय ने क्या form किया था, ठीक है, किस चीज के खिलाफ थे ये, या उनके foundation क्या रही है, क्या found किया है उनके, और उनको, जैसे आपको पूछ सकते हैं कि बताइए, father of Indian renance, जो है, वो किसको कहा जाता है, तो ये सब चीज़ें जो है, वो आपको पता होनी चाहिए, चीक है, after that, ब्रह्मा समाज के बारे में इतना काफी है आपको समझने के लिए, इसके बाद हम दूसरा समाज जो है, यहां पर आता है, that is पराथना समाज, पराथना समाज जो है, यह क्या है, आत्मा राम, पांडू रंगा ने जो है, इसको found किया था, देखे, founder का नाम आपको देखे, इस चीज़ को समझी क्या है, अगर हम अनिशेंट वर्ल्ड को जब पढ़ते हैं, ठीक है, अगर आप हडपा सिवलाइजेशन के बारे में पढ़ो, तो there is only, we don't have any concept of God over there, हम लोग क्या देखते हैं, कि वो जो लोग थे, वो लोग supernatural power में blue करते थे, ठीक है, उनके पास, जैसे हम लोगं के पास आज, एक idol form है God की, उनके पास नहीं था, हाँ, एक पशुपती जो है वहाँ पर God मिला है, एक seal के उपर, जिसमें क्या है, एक बंदा जो है, वो सादू के भेश में बैठा हुआ है, और उसके आजू-बाजू में जो है, कुछ जानवर है, deer is there, an elephant is there and so many other things जो है, उस पर mentioned है, वो seal पर mentioned है, सिब हमें वो concept मिला है, हमने उसको जो है, हमने कहा कि ये, वो लोग जो है, इसको God मानते थे, लेकिन वो God मानते थे, इसको protector of animals, वो उसको पूछते थे, क्योंकि वो कहते थे, ये protector है हमारे God का, उसके बाद हम जब थोड़ा सा, और enniscient history को आगे पढ़ते तो हमें concept मिलता है, विश्नु का, अगनी का और इंद्र का, रुद्रा is there, so limited God थे हमारे, ठीक है, लेकिन धीरे, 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 धीरे हमारे यहां पर क्या start हो गया, multiplicity of God जो है, वो होना start हो गया, multiple Gods का जनम होना start हो गया, विश्नु इजम आ गया, जो है, शिविजम आ गया, अलग-अलग जगाओं पे लोग अलग-अलग से God को define कर रहा है, तो यह लोग कहने लगे यार, रियल में God है क्या चीज, रियालिटी में God क्या है, तो इन लोग उने जब ancient world को, जो हमारे वेदाज है, उनको इन्होंने study किया, तो वेदाज को study करने के बाद, इन्होंने बोला, there is one God, ठीक है, God है, जिसका ये तक नहीं पता है, कि उसका gender तक नहीं पता है, उसकी form तक हमको पता नहीं है, ठीक है, कि वो कैसा है, how does it look like, वो female है, male है, या कैसा है, किसी को कुछ पता नहीं है, सिर्फ उसका एक, क्या है, मतलब हम सिर्फ उसको feel कर सकते हैं, एक energy kind of है वो, ठीक है, उस energy को हम, जो है, वो feel कर सकते हैं, तो इन्होंने कहा believe किया कि लोगों को, कि हम एक God में believe करें, कि there is one God, ठीक है, और हम सब जो है, उसी को जो है, उसी के साथ जो है, जुडे रहें, ठीक है, so main प्रतिन समाज जो है, इसका main आप याद रखिए, कि इसके founder कोन थे, और उनका aim क्या था, to make people believe in one God, उसके बाद आता है आपका आरिया समाज, एक और समाज, एक और society हमारे form हो रही है, जिसमें बात की जा रही है, ओके, आरिया समाज जो है, ये 1875 को जो है, वो found हुआ, ठीक है, और इसके founder कोन थे, सवामी देनंद, ठीक है, सवामी देनंद ने जो है, इसको found किया, जिनका पहला नाम, अब ऐसे भी पूछते हैं कि बताए, स्वामी देनंद का पहला नाम क्या था, उपकी पहले किस नाम से जाना जाता था तो उनका पहला नाम था मूल शंकर ठीक है मूल शंकर के नाम से इनको पहले जाना जाता था ठीक है और इनका इन्होंने motto दिया था एक वो motto क्या था Go back to Vedas and India for Indians ये दो concept उन्होंने दिये थे कि Go for Vedas आप Vedas पे जाईए उनको study कीजिए क्योंकि इनका मानना था कि हमारे जो Hinduism है इसका पूरा का पूरा चिठा जो है हमें Vedas से ही मिलेगा Vedas को पढ़ोगे आपको सब कुछ जो है वो पता चल जाएगा कि क्या है हम लोग क्या है Is there any kind of costism है रखना है या नहीं रखना है How God create us या What is the meaning of God ये सब चीज़े हम जो है वो society की जो है हमें Vedas से मिलेगी या society में जितनी भी evil practices follow की जा रही थी तो क्या ऐसा करना चाहिए या नहीं करना चाहिए ये सब का सब जो है वो हमें Vedas से मिलेगा कहने का मतलब ये कि Hinduism की शुरुआत जो है वो उन्हीं Vedas से होती है तो इन्होंने कहा कि आप पढ़िए खुद से पढ़िए खुद से जानने की कोशिश कीजिए कि Vedas जो है वो क्या कह रहे है ठीक है तब जाकर आपको पता चलेगा ठीक है लेकिन अब हम लोग है तो हम लोग क्या है हम religious जो हमें teachers जो teaching करवा रहे है तो हम उसी को follow कर रहे है तो ऐसा क्यों जब we have source के हम लोग पता कर सकते हैं कि essence क्या है हमारा real में तो हम क्यों teachers का सुने हमें तो खुद वेदास को पढ़ना चाहिए यही मानना था जो है आरिय समाज का ठीक है आरिय समाज जो स्वामी वुवेकानन थे इन्होंने books भी लिखी हुई है very important आपको paper में भी पूछा गया important personalities books के बारे में पूछा गया तो पता होना चाहिए आपको इसलिए मैंने इनको mention किया हुआ है स्वामी वुवेकानन के दुआरा दो books लिखी गई थी पहली book का नाम था वेदया भाष्या भूमिका ठीक है I hope कि आपने जब screenshot यह होगा इसमें वो साब दिख रहा है नहीं दिख रहा है तो comment section में मुझे बता दीजेगा मैं कोशिश करूँगा आपको इनको बताने की ठीक है पहली book जो थी इनकी दैट इस वेदा भाष्या भूमिका और नेक्ट वन इस वेदा भाष्या ये दो चीजें जो है ये दो books जो है इन्होंने लिखी थी अपने आर्या समाज के उपर कि हम लोग किस तरिके से काम कर रहे है ये लोग हमारा motto क्या है ये समाज बना अबेगा उसके बाद they have started shouldi moment इन्होंने शुद्दी मुमेंट भी start की थी स्वामी बोवेका ननन में शुद्दी मुमेंट भी इन्होंने क्या किया थह इनने कहा था कि जो लोग non-muslim हैं ठीक है जिनको non-muslim है अगर वो हिंदूजम में आना चाहें तो हम उनका welcome करते हैं ठीक है हम उनके शुद्धी करन जो हैं वो करेंगे तो इन्होंने इसके लिए एक शुद्धी मुमेंट भी start की थी ठीक है guys I hope कि ये तीनों आपके concept clear होगे ह next that is Ramakrishna Mission तो Ramakrishna Mission भी start किया गया था इंडिया में ठीक है इसके founder वो थे Vivekanand ठीक है इनके founder थे Swami Vivekanand guys आपके लिए homework है आप comment section में जरी लिखेगा के Ramakrishna Mission जो है वो कब start हुआ था उसकी exact date क्या थी उसको ज़रूर mention कीजिए हमारे कुछ effort आप भी लगाईए ठीक है okay so इसके founder कौन थे Swami Vivekanand जिनको की हम पहले उनका एलियर नाम क्या था नरिंदरनाथ गुफता ठीक है नरिंदरनाथ गुफता उनका पहला नाम था बाद में उनको जो है जब उन्होंने इनकी जो काफ उनको थोड़ी देर के बाद जो है फिए Swami Vivekanand के नाम से जो है वो जाना जाने लगा इनके गुरू की अगर मैं बात करूं तो he was influenced by his guru whose name is Shri Ramakrishna Parmahans ठीक है रॉबिन हुड भी इनको कहा जाता है ठीक है शिरी रामा कृष्णा को पर्माहंस को जो है वो इन्डिन रॉबिन हुड भी कहा जाता है ठीक है और यह जो थे आपके Swami Vivekanand इन्होंने कुछ पेपर्स भी जो है लिखते थे यह लोग यहां पर मैंने नाम लिखा हुआ है प्रभूद भारत अन उदो बोधना ठीक है यह जो है प्रभू प्रभू होदा जो है यह एक English पेपर था ठीक है मैं यहां पर लिख रहा हूं यह एक English में लिखा जाने वाला पेपर था and this one is in Beng पेपर ठीक है यह बैंगौली निउस पेपर था ठीक है स्वामी वेकनन का पहला नाम क्या था नरिंदर नाथ गुपता गुरू कौन थे शिरी रामकृष्ण परमहंसा और पेपर क्या लिखते थे ये दो पेपर ये लोग publish करते थे इन पेपर में ये लोग society को समझाने की कोशिश करते थे अपनी तरफ से की जो है हमारा culture क्या है कोशिश की है इन्होंने society में change लाने की उसके बाद जो हमारा next topic आ रहा है that is young bengal moment so young bengal moment जो है इसको start करने वाले थे henry, lewis, vivion ठीक है, deserio ठीक है और इसको found किया था 1809-1831 तक ये हमारे इंडियन सब कॉंटिनेंट में रहा था अब देखिए indians thinker society में india के लोगों को change करने की बात कर रहे है वही पर जो britishers थे जो westerns थे उनको भी जो है वो काफी ये चीज प्रभावित लगी बहुत अच्छी लगी और उन्होंने भी जो है अपनी तरफ से कोशिश की कि हम लोग भी जो है राइट्स क्या है लिबर्टी क्या है इक्वैलिटी क्या है फ्रीडम क्या है constitution क्या है दे लो वेरी वेल अबॉट इस कंसेप्ट ठीक है ना क्योंकि वहां जो हमारे इंडिय में जो वहां पर हुआ है वो इंडिया में बहुत बाद में हुआ जैसे हम लोग बात करते है फ्रेंच रेवलुशन जो 1789 में जो फ्रेंच में हुआ था जो एक्वैलिटी फ्रेटरिटी और आपके कंसेप्ट वहां से निकल के आए है तो इंडिया ने ऐसे सब कंसेप्ट जो है बहुत लेटर ओन इनको समझा है ठीक है जब इंडियन जो वेस्टन जब इंडियन ने वेस्टन एजुकेशन लेना स्टार्ट कर दिया वेस्टन एजुकेशन को लेने के बाद ही उन्होंने इन कंसेप्ट को समझा that rights क्या होते है liberty क्या होती है fraternity क्या होती है constitution क्या होता है फिर जब उन चीज़ों को समझने के बाद उन्होंने इंडिया में demand जो है वो start कर दी थी कि हमें भी ये सब चीज़े जो है वो चाहिए Britishers क्यों हमें ये सब चीज़े जो है वो नहीं दे रहे 1808 से लेकर 1831 तक ही रही थी बाद में ये जो moment थी ये जो है बंद हो गई क्योंकि ये काफी racial थी ठीक है इसमें selection चिर्फ race के base पे होती थी ठीक है तो इस moment को जो है बाद में बंद कर दिया गया था ठीक है और he also edited the paper वो paper भी edit करते थे जिसमें Hasperus paper आता था and Kolkata Literary Gazette जो paper है ये लोग लिखते थे ठीक है लोग उनको paper लिखते थे ताके society में जो है वो लोग उनको पढ़े पढ़ने के बाद जो है जितने भी जो system है उसको बदलने की कोशिश जो है वो ये लोग कही ने कही कर रहे थे After that we have Veda Samaj ठीक है Veda Samaj एक और हमारे यहाँ पर एक moment चलाए जाती है उसको हम लोग Brahma Samaj of South भी कहते है ठीक है ये moment जो है ये South में start की गई थी and this Veda Samaj's copy of Brahma Samaj ठीक है इसको South में start किया गया था by Shri Darula Naidu ने इसको start किया था इसने क्या किया था इसने सिर्फ जो Brahma Samaj के जो आइडियास थे उनको इसने Tamil और तिल्गू में convert करके जो है वो लोगों तक पहुँचाया था इसने बताया कि society में जो evil चीज़े हैं जैसे मैंना भी बताया कि Brahma Samaj जिस concept को लेकर चल रहे थे सेम इसने लोगों को अपनी local language में जो है वो समझाने की कोशिश की क्योंके वहां के local लोग जो है वो Hindi English तो उतना नहीं पढ़ेंगे वो अपनी जो अपनी उनकी local language है उसी को पढ़ेंगे तो इसने simple वही काम किया इसने अपने ही language में जो है लोगों तक जो है ये concept पहुँचाने की कोशिश की that किस तरीके से ब्रह्म समाज जो है वो work कर रहा है ठीक है so guys I hope ये तीन चीज़े भी आपकी clear हो गई रामा कृष्णा mission क्या था यंग बेंगौल movement क्या था and वेदर समाज जो है वो क्या था ठीक है okay next next is theosophical society जो है हमारे इंडिया में found होती है this society is founded by the westerners westerners जो थे उन्होंने इसको found किया था first of सबसे पहले इसको जो foundation करने वाले थे उनका नाम था Madam H.P. Balawetskay ठीक है Balawetskay जो है इसको found करने वाली थी इन्होंने 1875 को ये USA में found किया था ठीक है ये जो आपकी theosophical society है इसको सबसे पहले USA में found किया गया है 1875 को ठीक है basically ये कहाँ पर बनी थी 1875 को USA में बनाया गया है later इसको colonel MS Oclet ने shifted किया था अधियार एक जगा का नाम है Tamil Nadu में इंडिया में ठीक है हो सकता आपको पेपर में ये चीज़ पूछ लेंगे बताए जो theosophical society है उसका जो concept है उसको इंडिया कोन लेके आया था या उसकी foundation कहाँ पर हुई थी तो उसकी foundation USA में हुई है founder इसका अलग है इस आइडिया को इंडिया लाकर जो है फैलाने वाला अलग है तो इसको याद रखिए ठीक है इन दो persons के नाम भी आपको पता होने चाहिए और आपका concept जो होना चाहिए कि इंडिया में ये कहाँ पर आया था तो या था अधियार in Tamil Nadu इंडिया कब 1882 Foundation इसकी 1875 में हुई है और इसको concept इंडिया ये कब आया है 1882 में ठीक है इसके President अगर की मैं बात करूँ तो 1907 में Any% जो है इसकी President जो है वो घोशित कर दी गई थी Any% की अगर मैं बात करूँ तो इंडियान नेशन मुमेंट में Any% का भोती prominent नाम जो है रही है So Any% की अगर मैं बात करूँ तो इसने Central Hindu College जो है found गया था इंडिया में और उसकी date है 1898 ठीक है याद रख लीजिए कहां पर लिख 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 हां यहां पर लिख देता हूँ कि इन्हों ने यहां पर लिख देता हूँ मैं ठीक है यहां आप ऐसे सुन लीजिए अच्छे से कि 1800 कब 1898 को इसने हिंदू क्या नाम थे इसका हिंदू कॉलेज ठीक है Central Hindu College Central Hindu College जो है वो फाउंड गिया था ठीक है लेटर ओन यही Central Hindu College जो है लेटर ओन 1916 में क्या बना था आपका Banaras University घोशित कर दिया गया था ठीक है याद रख लीजिए Central Hindu College जो है जो सथापना है 1980 को हुई और 1900 1916 में यह क्या बन गया Banaras Hindu University जो आज है वो उसका पहला नाम था Central Hindu College जिसको founder करने वाले कोन थे अनी बसेंट ठीक है अनी बसेंट के बारे में हम और इसके बारे में जब हम मुमेंट्स के बारे में पढ़ेंगे इंडियन नेशनल मुमेंट्स के बारे में पढ़ेंगे सो अलिगर मुमेंट जो है इसको स्टार्ट करने वाले थे सरसियाद एहमद खान ठीक है सरसियाद एहमद खान ने जो है अपने मुस्लिम भाईयों को भी समझाया ठीक है भई आप में भी कुछ चीज़ें जो है वो चेंज होने के लिए चाहिए हमें कि हम जो है चेंज लाएं आप में भी कहीने कहीन अगर हिंदू अगर अपने अंदर चेंज ला रहे हैं तो ही वाज दा परसन जिसने मुस्लिम के लिए कहा के हमें भी आप जो है अपनी और्थोडोक्सी को जो है थोड़ा बहुत चेंज करना होगा हमें भी अपनी सिस्टम को थोड़ा बदलना होगा उस बदलाओ के लिए इन्होंने कुछ फाउंडेशन्स करी जैसे इन्होंने तहजीब अल अखिल इखलाक 1870 में फॉर्म किया जहाँ पर यह अपने जो मुस्लिम भाईस थे उनको एजुकेशन दे रहे थे रियल एसेंस समझा रहे थे उनका सोसाइटी में जो उनके अंदर की जो चीजे थी जो उनमें कमिया थी उनको सुधारने की कोशिश कर रहे थे तहजीब अल इखलाक 1870 में इन्होंने बनाया याद रखिएगा प्लीज अलिगर्ड स्कूल जो है इन्होंने फाउंड किया 1875 में गाईज एक बात याद रख लीजिएगा ये जो अलिगर्ड स्कूल है अलिगर्ड स्कूल के अगर मैं बात करूँ तो अलिगर्ट स्कूल जो है 1877 में क्या बन गया था मोहमेड़न एंगलो ओरिएंटल कॉलेज बना था ये मोहमेड़न एंगलो ओरिएंटल कॉलेज बना था ये ठीक है मोहमेड़न ओरिएंटल कॉलेज बना था ये 1877 में लेटर ओन इट बिकम्स अलिगर्ड में उनिवर्सटी अलिगर्ड उनिवर्सटी तो अगर आप से कोई पूछे कि बताईये अलिगर्ड उनिवर्सटी किस ने फॉर्म गी तो यह फॉर्म कीती सर्षियाद आहमद कान ने इनका एक कंसेप्ट चल रहा था 1875 को अलिगर्ड इन्होंने स्कूल फाउंड किया और लेटर ओन लेटर ओन करते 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 इट बिकम्स मुहमिड़न अंगलो ओरिएंटल कॉलेज बन गया और लेटर ओन इट बिकम्स आपकी अलिगर्ड युनिवर्सटी ओके गाइस नेक्स और लॉस्ट इस सत्या शोदक समाज सत्या शोदक समाज जो था इसको इसके फाउंडर थी जोति राय पुले ठीक है और जोति राय पुले ने इसको फाउंड किया था 1873 जोति राय पुले जो है वह जो फिर्ष लेड़ी थी जिसने के जोति राय पुले जो थे वो पहले ऐसे परसं थे जिसने की बात की थी lower cost के बारे में उसने बात की थी untouchability की की क्यूं society में untouchability हो रही है क्यूं लोगों को caste के base पर एक दूसरे से लोग नफरत कर रहे हैं, क्या वजा है तो he was the first person जिसने बात की थी आपके lower caste के लोगों के लिए and he advocate the cause of untouchability कि why there is untouchability in society इसका real मतलब जो है क्या है, इसके बारे में इन्होंने बात की थी और इन्होंने दो books लिखी हुई जिस book का नाम है, एक book इन्होंने लिखी थी, गुलामगरी गुलामगरी जो book है, इन्होंने dedicated की थी people of USA, मैं यहाँ पर लिख दे रहाँ USA, याद रखिए गुलामगरी जो book है, written by Jotiro Pule and this book is dedicated to the people of USA, ठीक है, क्योंके वहाँ पर गुलाम बहुत होते थे, अगर आप ने किस्ते पढ़ा होगा, black people और white people का concept, वो लोग, यह जो तुम आज negro देखते हो USA में, they are migrants from the Africa and the adjacent area जो है, वहाँ के उन areas से लोगों को खरीद कर जो है, गुलाम खरीदे जाते थे और उनको shift किया जाता था, आपके America में, क्योंके Britishers थे, वहाँ पर Britishers as a slave trade होता था, और वो लोग वहाँ पर shift किये जाते थे, and later on फिर दीरे-दीरे क्या हो गया, जब वहाँ पर भी moments चली, and when finally USA got independence in 17th century, तो उन लोगों को भी फिर वहाँ की citizens मिलगी, तो जोतिरोब पुले ने जो है ये book जो है, वो अपनी dedicate की थी people of USA के लिए, और दूसरी जो book थी इनकी, that is सर्वजीनिक, सर्वजीनिक सत्यधर्मा पुस्तक, इन्होंने लिखी थी, जिसमे इन्होंने society के जो evil things थी, उनके बारे में mention किया, तो guys, देखे, overall जो मेरा आपको बताने का मतलब ये है, कि किस तरीके से social और cultural appraisings होना start हो गई, इंडिया में, हमारे thinkers जो थे, उन्होंने किस तरीके से बात की, society में, जो evil things थी, जो बुरी चीज़े थी, इनको change करने के लिए, ये आपके point of view, paper के point of view से important है, इसमें पढ़ लीजे, इसमें आपकी personalities भी cover हो रही है, इसमें आपकी books भी cover हो रही है, और किस बंदे ने, क्योंकि ये सारे कहीं ने कहीं, जो है, वो जो है, society को change करने की बात करेंते हैं, these people are also big personalities, ठीक है, इनके बारे में हो सकता है, paper में आपको पूछ भी ले, बताइए, बर्मो समाज के बारे में कुछ भी पूछ लेते हैं, उनकी contribution का पूछ लेते हैं, उनके founder का पूछ लेते हैं, उनके foundation की date पूछ लेते हैं, कुछ भी आपको इसके बारे में पूछना तो इसको एक बार अच्छे से जो है वो discuss के लिजिए हम लोग यहाँ पर आपको जो है यह सब करवा ही रहे हैं हमें आपको PDF भी प्रोवाइड करनी है फिर भी books भी consult कीजिए आप अपनी तरफ से भी प्रोवाइड करेंगे तब तक लेकिन आप भी जो है वो पर्टिकुलर किसी एक कंसेप्ट को लीजिए जैसे सोचलें कल्चर अप्राइजिंग को गूगल से कर लीजिए वहाँ उसके PDF आपको मिलेंगे और यू विल पेपर में time utilization का concept पड़ता चलेगा कि किस तरीके से हम अपना time जो है वो utilize करते है क्योंकि majority of person क्या करते है पेपर में क्या होता है कि उनको पता नहीं चलता है कि फिर वो कहते हैं कि यार हमें time नहीं रहा पेपर करने के लिए तो आपको time management करना बहुत जरूरी है आपके ध्यान में रखते हुए आप जो है वो test series जो है दीजिए ठीक है अभी बहुत time है paper के लिए लेकिन ये भी नहीं सोचना है कि बहुत ज़्यादा time है लापरवा नहीं होना है start preparing yourself थोड़ा-थोड़ा कीजिए ठीक है वो कहते है slow and steady wins the race तीरे-दीरे पड़ोगे थोड़ा-थ concept की ठीक है बहुत सारे बच्चों का यह comments भी आते हैं कि sir आप जो है जो मतलब इतनी history क्यों पढ़ाते हो क्यों सो देखे मेरा यह मेरा यह मानना है कि जब पेपर में जाते हो जब पेपर दे रहे हो ठीक है अगर मैं आपको simple points याद करवा रहा हूं मैं कह रहा हूं कि यह च एक-एक point clear करवा रहा हूं तो आपका focus ऐसा होना चाहिए कि अगर कोई भी question आपसे पूछ रहा है like revolt के बारे में आपसे कोई कुछ पूछ रहा है तो वहां पर option आ रहा है तो आपको option में पूरी चार options के आपके mind में चार कहानियां बननी चाहिए कि अरे ये तो वो था इसमें तो ये चीज हुई थी ये तो अलग चीज है ये तो अलग चीज है चारों तो जब वो आप चारों को define करोगे ने एक दूसे तब भी आप correct answer चुन पाऊगे ठीक है ना तो अगर मैं किसी का comment आया था कि भाई सर इतनी history क्यों पढ़ा रहे हो आप हमें तो मैं वही तो कह रहा हूं आपको कि आप test दीजिए अगर आपको टेस्ट दीजिए ठीक है ना concept हम समझा रहे हैं concept मेरा यह समझाने का है कि भाई जब आप paper में जाओ अगर आपको कोई दिख रहा है वहां पर चार option दिख रहे हैं तो आपके पास चारों को लेकर clear vision आपका होना चाहिए कि भाई यह तो यह कह रहा था यह यह कह रहा था confusing नहीं होना चाहिए confusing जो है वह आपके लिए ही जो है वह नुकसान दे है ठीक है ना so confused नहीं होना मैं अगर आपको पूरी history बता रहा हूं तो उसके पीछे मेरा यही मॉट्टे हो कि भाई आप clearly जो है जितने भी marks अगर आप 20 marks का GS है आपको आप 20 में से 20 marks लेकर आओ ठीक है ना तो यही मेरा concept है तो hope you guys जो है आज हमारे इस lecture को आपने जो है आपको समझ आई हो इसको पढ़िए एक बार अच्छे से देख लिए जहां पर आपको जो भी queries हो हमारे numbers पर call कीजिए हमें comment section में लिखिए हम यहां पर बैठे हैं आपके जो हैं हम अप inspiration मिलती है हम लोगों को ठीक है thank you so much guys so जितना हो सकेगा हम से हम आपको उतने ही deep जो है समझाने की कोशिश करेंगे every concept जो है आपका clear होना चाहिए ठीक है so आज के लिए इतना काफी है जैसा कि मैं आपको फिर से में एक बार फिर से बता दूं कि हमारा offline batch जो है वो start हो चुका नंबर है शुबम सरकाव उनको call कीजिए अपने आपको जो है वो register करवा लीजिए हमारे जो offline batch है वो करन अगर जमू में श्री इंस्टिटूट में जो है वो start हो गई है कल से 10 से हमने 15th of Jan से हमने start किया है लेकिन अभी बच्चे आ रहे हैं admissions हो रही है तो अगर आप मेंसे क अपना process जो है वो start कर दिए ठीक है guys so stay safe आप तो corona भी जो है का उसकी vaccine भी आ गई है तो अपने आपको फिर भी साफ रखिए safe रही है ठीक है तो मिलेंगे अगली वीडियो में आपके साथ तब तक लिए goodbye ठीक है और have a nice day okay